हेलो दोस्तों, मैं Bishan Dutt tips only win से। आज हम बात करेंगे दोस्तों बेंगलोर रेसेस की। बहुत लंबा कार्ड लग रहा है यार। और पहली रेस बारह बज के पैंतालीस मिनट में है, आखिरी रेस पाँच बज के पंद्रह मिनट में है। टोटल दस रेसें हैं दोस्तों, तेईस दिसंबर की रेसें हैं। और पहली रेस ही नो विप रेस है दोस्तों, बारह सौ मीटर क्लास फाइव की। इसमें मैं टॉप हॉर्सेज ऑन फील्ड यार ग्यारह में से मेरे ख्याल से ग्यारह के ग्यारह घोड़े मेरे टॉप हॉर्सेज ऑन फील्ड में आ रहे हैं। और एक नंबर बहुत बढ़िया लग रहा है यार, और उम्मीद करते हैं एक बेटर रन दे बी एल पासवान के नीचे, अच्छा घोड़ा है ये। और यहाँ पे मैं सीधा ही सिलेक्शन पे आ जाता हूँ यार, हर घोड़े पे कुछ ना कुछ है। और Phoenix, surprise, command, red Lucifer और दस नंबर, ग्यारह नंबर, ठीक है दोस्तों। तो मेरा यार इसमें जो सिंगल पिक रहेगा, एक नंबर वार वार trail trial B L Paswan. Second race में आ जाते हैं दोस्तों। सेकंड रेस, एक मिनट यार, ये बोल रेस वालों ने बहुत कुछ ऐड कर दिया आजकल। तो सेकंड रेस में 1400 मीटर क्लास फोर की रेस है और इसमें जो टॉप हॉर्सेज ऑन फील्ड में लेके चलूँगा यार, एक number F R P last time पचपन किलो में अच्छा रन था यार, इको फ्रेंडली के साथ में पाँचवा लगा है। यहाँ पे बिल्कुल मुझे लग रहा है कि ये घोड़ा बोर्ड में आ, आने के चांसेस हैं, तीसरा चौथा या सेकंड हो सकता है घोड़ा। दो नंबर दोस्तों आप ये कह सकते हैं अपसेट कर सकता है घोड़ा, और या ये कह सकते हैं एक सरप्राइजिंग रन दे सकता है यहाँ पे। गैलेपिंग अहेड भी listen to me last time चौथा लगा था, कुछ इंसिडेंट हुआ है, अभी भागा है घोड़ा। और पाँच नंबर कैप्रियटी एंटनी राज बैठा हुआ है यार, लास्ट टाइम स्लो निकला था घोड़ा सूरज के नीचे ट्रिपल विस के साथ में, अभी दो दिसंबर में। उम्मीद करते हैं घोड़ा बेटर रन दे यार और यहाँ पे जीते। और उसके बाद है सॉलिड पावर सरप्राइज कर सकता है दोस्तों, सिंह साहब भी दस नंबर भी ये, और इसमें भी मैं सिंगल ही घोड़ा पिक करके चलूँगा दोस्तों, पाँच नंबर कैप्रियटी एंटनी राज। थर्ड रेस में आ जाते हैं दोस्तों, चौदह सौ मीटर क्लास फोर की है। इसमें गोल्डन टाइम विवेक जी इस बारी राइड कर रहा है, लास्ट टाइम आदर्श बैठा था जी आदर्श, और पिनेकल पॉइंट के साथ में चौथा लगा है। बिल्कुल यार घोड़ा बनता था या बनता है बिल्कुल इस बारी। डॉक्टर लोगन भी काफ़ी अच्छा रन था लास्ट रन वैभव के नीचे, स्प्लेंडिडो के साथ में चौथा लगा हेड से। तीन नंबर रियालिया चेतन कलिया के नीचे, मैं लास्ट टाइम भी दिया था ये घोड़ा यार, बट बहुत भाव था। चार नंबर है एम्बोसम के नीचे, आप इसमें एलेक्स रोजारियो के नीचे लास्ट टाइम थर्ड लगा था।
तो बिल्कुल चांस बनता है इसका यार, जॉन कॉर्नर विन चांस बनता है। आठ नंबर थंडर स्टक लास्ट टर्न बहुत बढ़िया था। और यहाँ पे ब्लैंकर भी ऑन करे जा रहे हैं आठ नंबर पे। बट जॉकी का थोड़ा सा वो लग रहा है यार विदाउट भी प्रेस थी, लास्ट नजू आलम बैठा था। तो यहाँ पे चंद्रशेखर बैठ गया है। उम्मीद करते हैं बेटर रन दे यार। और इसमें जो मेरा फाइनल पिक रहेगा दोस्तों, सात नंबर जॉन कॉर्नर नजरुल आलम और एक नंबर गोल्डन टाइम विवेक जी। चौथी रेस में आ जाते हैं दोस्तों, चौदह सौ मीटर क्लास फोर की यार। और इसमें एक नंबर है साउथर्न फोर्स, बिल्कुल ये घोड़ा बनता है यार। और अक्षय कुमार ने, अच्छा रियान अहमद ने बारह सौ में, चौदह सौ में जिताया था मैसूर में। तो और उसके बाद है दोस्तों एलसीडस सिनर्जी इमरान खान, ये घोड़ा स्पिरिट के नाम से था पहले, जीतना चाहिए घोड़ा, हाई ओपिनियन रिपीट कर सकता है दोस्तों लॉन्गर रोड में ये घोड़ा बी नायक के नीचे मैसूर में जीता था। अगस्तो भी बिल्कुल बन रहा है घोड़ा यार। और पाँच नंबर है एम्पायर ऑफ ड्रीम्स, थोड़ा सा ये है कि अगस्त के बाद घोड़े को रन नहीं दिख रखा, मतलब रन नहीं दिख रहा यार कि रन दिया है, बट घोड़ा बहुत सुपीरियर है यार और बिल्कुल मैं इस घोड़े को पिक करने के लिए कहूँगा। ओपस वन मोक अच्छी जा रही है यार घोड़े की, सरप्राइज़ कर सकता है। दस नंबर है दोस्तों राइविटिंग त्रिपिक तका के साथ में पाँचों लगा था घोड़ा। और लिमिटेड एडिशन यार ये बहुत बड़ा बढ़िया घोड़ा है, बट इसका गेट का इशू रहता है, मतलब plant slow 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 slow. और मोक बहुत अच्छी जा रही है घोड़े की इस बारी। अगर घोड़ा मतलब गेट से सही निकलता है तो बिल्कुल यार जीतने के चांसेस बहुत हैं घोड़े के। उम्मीद करते हैं बेटर रन दे। और इस रेस में दोस्तों जो मेरा फाइनल पिक रहेगा यार, दो नंबर एल्सिडस सिनर्जी इमरान खान और पाँच number empire of dreams are Ajinkya. पांचवी रेस में आ जाते हैं दोस्तों, मेड इन रेस है यार, टू ईयर ओल्ड की, आ, कोई भी घोड़ा परफॉर्म कर सकता है और आप स्किप कर सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं रेस को। और इसमें जो मेरा फाइनल पिक रहेगा दोस्तों, चार नंबर जूलियो, जूलियो एक्वामरीन का बच्चा है, एस एस तल्लाई जी, मिस्टर दुंजी बॉय। और उम्मीद करते हैं यार ये घोड़ा जीते। ट्रैक अच्छा जा रहा है, सब कुछ सारे कनेक्शन देखने के बाद। और छठी रेस में आ जाते हैं दोस्तों, चौदह सौ मीटर क्लास फोर की है। इसमें जो है दो number four wheel drive track Imran Khan ही दे रहा है और बेटर ट्रैक जा रहा है यार। और तीन नंबर को कटाना को भी वाई एस सिन्हा रन दे रहा है।
टाइटो अल्बा बिल्कुल यहाँ पे यार सरप्राइज रन दे सकता है, घोड़ा बहुत बढ़िया है, सुपीरियर घोड़ा है यहाँ पे। मैसूर में अच्छा रन था कैपेबल के साथ में। और द स्ट्रेंथ अपसेट कर सकता है दोस्तों। और इसमें जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों, दो number four wheel drive Imran Khan और तीन नंबर कटाना वाई एस श्रीनाथ। सातवीं रेस में आ जाते हैं दोस्तों। सातवीं रेस 1200 मीटर क्लास थ्री की यार, इसमें जो मैं पिक करके चलूँगा दोस्तों, एक नंबर कैपेबल बिल्कुल शॉर्टर डिस्टेंस में अपसेट कर सकता है दोस्तों घोड़ा ये। और कूल राइडर बिल्कुल जीतना चाहिए दोबारा। एटर्नल प्रिंसेस में जॉकी थोड़ा सा मुझे डाउट हो रहा है, सूरज आ, के बदले विनोद शिंदे, शायद सूरज है नहीं। चार नंबर द इनहेरिटर बिल्कुल कोई ये घोड़ा बनता है यार यहाँ पे, कंटिन्यू अच्छा परफॉर्म कर रहा है दोस्तों। डेविल मैजिक अपसेट कर सकता है दोस्तों। और मिलब्रुक एक बेटर रन के चांसेस हैं, लास्ट टाइम विप लॉस हुई थी, मून ब्लेसिंग के आगे विनोद शिंदे बैठा था और इन, इस बार एंटनी राज बैठ गया। तो और उसके बाद है नौ नंबर यार लॉट बर्नन, यहाँ पे ये घोड़ा यार एटर्नल प्रिंसेस के साथ में भागा हुआ है ये घोड़ा, तो यहाँ पे बिल्कुल बासठ से बावन किलो जा रहा है, वेट का एडवांटेज है, सेम जॉकी है, एक रन का बेनिफिट भी है। और इस रेस में जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों, दो number cool rider Y S Srinath और नौ number lord Vernon P Kiran Rai. काफ़ी टफ सिलेक्शन है यार, घोड़े बहुत अच्छे हैं इस रेस में। और आठवीं रेस में आ जाते हैं दोस्तों, अशोका चक्रा कप है, इसमें एक नंबर है एवाल्डो बासठ किलो में, बिल्कुल यार ये घोड़ा चौबीस सौ मीटर डर्बी जीता है मद्रास की, उसके बाद बेंगलोर में भी अच्छे रन है, उम्मीद करते हैं यहाँ पे दोबारा एक बेटर रन दे। नौवे से लास्ट टाइम बहुत सुपीरियर जीता था यार घोड़ा अगर देखा जाए मैसूर में। उसके बाद दो नंबर है फेथ ऑफ सक्सेस, यहाँ पे इमरान चिश्ती के नीचे चांस बनता है इस घोड़े का यार, अभी चार साल का बच्चा अभी तो इम्प्रूव और करेगा। और उसके बाद तीन नंबर केंसिंगटन, ये भी यार मैसूर में बड़े अच्छे रन हैं, दो हज़ार मीटर आ, दो बारी जीत के आया घोड़ा, फॉर्म में घोड़ा, ऑटोमेटिक अपसेट कर सकता है दोस्तों ड्राइवर के नीचे, आठ साल का हो गया है। और शुभांकर भी बिग अपसेट कह सकते हैं इस घोड़े को। और जो मेरा फाइनल पिक रहेगा दोस्तों इसमें एक नंबर एवाल्डो अक्षय कुमार और तीन नंबर केंसिंगटन एंटनी राज। और नौवीं रेस में आ जाते हैं दोस्तों, चौदह सौ मीटर क्लास फोर की है। एक नंबर है ला रीना और तीन नंबर निकोलिना, एक साथ भागे हुए घोड़े हैं यार दोनों ये। एक नंबर पे विनोद शिंदे बैठा दिया, ट्रैक भी दे रहा है विनोद शिंदे। तो बिल्कुल यार एक इन दोनों में से या तो दोनों ही आए या एक थर्ड चौथा हो सकता है ये घोड़ा। तो निकोलिना है इसमें सोसेबल, लास्ट टाइम बहुत बढ़िया रन था यार, 1200 में बिना विप की रेस थी, ट्रेवर जीत गया था स्टार्ट टू फिनिश। और यहाँ पे 200 मीटर एक्स्ट्रा जाना है, उम्मीद करते हैं दोबारा यार ये बैक टू बैक विक्ट्री हो घोड़े की। सात नंबर पे भी चांस बनता है दोस्तों, the golden dream naughty city ये घोड़ा है, सैमरॉक के साथ में पांचवा लगा हुआ है यार। और सिजारविच आर एन दर्शन के नीचे ये घोड़ा भी बन रहा है। बैलर सिल्वर कैनियन के साथ में अभी भागा था, गुड सेकंड लगाया घोड़ा उस दिन यार। ग्यारह नंबर अपसेट कर सकता है दोस्तों। और यहाँ पे जो मेरा पिक रहेगा दोस्तों इस रेस में पाँच नंबर सोसेबल पी ट्रेवर और एक नंबर को मैं कंसिडर करूँगा यार यहाँ पे ला रीना विनोद शिंदे, क्योंकि निकोलिना को बीट किया हुआ एक बारी, तो हो सकता है बीट करे दोबारा यार, क्योंकि प्लेस का मामला है, या फिर निकोलिना पे भी आप चांस ले सकते हैं। और दसवीं रेस है दोस्तों, 1200 मीटर की नौ विप की रेस है ये भी, और जिसे कहते हैं सर भारी हो गया इसी के साथ में, क्योंकि बहुत दस रेसें बहुत होती है यार। लग नहीं रहा बेंगलोर है। और 1200 मीटर क्लास फाइव की है। एक नंबर है दोस्तों इसमें, चार नंबर है फर्स्ट रॉयलिस्ट, ट्रैक अच्छा जा रहा है यार। पाँच नंबर की मोक बहुत अच्छी है घोड़े की यार, और बाय द बुक थोड़ा सा टाइम के समय के बाद भाग रहा है। सात नंबर स्काई प्रिंसेस अच्छा घोड़ा है यार, यहाँ पे सरप्राइज रन दे सकता है। नौ नंबर भी बोर्ड के लिए चांस करता है। ग्यारह नंबर लास्ट टर्न अच्छा था यार, लास्ट टर्न के हिसाब से जीतना चाहिए घोड़े को। और दोस्तों इसमें मेरा फाइनल पिक रहेगा ग्यारह नंबर एक्टिवेटेड एलेक्स रोजारियो और पाँच नंबर एयर डिस्प्ले लिखित तप्पू। ठीक है दोस्तों, ऑल द बेस्ट यार, बेस्ट ऑफ लक मेरे भाइयों। और इसके बाद मिलते हैं आपसे जो भी रेसें हैं, और एक बार देख लेते हैं भाई साहब बोल्ड रेस में या इंडिया रेस में कि इसके बाद कौन सी रेसें हैं। इसके बाद चौबीस की मद्रास शो कर रहा है, अगर मद्रास कैंसिल होती है तो हैदराबाद होगी। ठीक है भाइयों, मिलते हैं, बाय, टेक केयर यार मेरे भाइयों, बाय।